नमस्कार दोस्तों, जो हम अपना पूर्वावलोकन सीरीज स्टार्ट किए थे उसका Polity सेक्शन का आज ये सातवां वीडियो है। इसमें हम देखेंगे राष्ट्रीय प्रतीक, मतलब हमारे राष्ट्र को वो जो प्रतीक प्राप्त है, जो भी प्रतीक के माध्यम से हमारे राष्ट्र का किसी भी प्रकार का, का संबोधन होता है कि झंडे के माध्यम से क्या प्रदर्शित होता है, या जो चक्र है उससे क्या प्रदर्शित होता है, या जो अशोक के स्तंभ है उससे क्या प्रदर्शित होता है, इसके बारे में इसमें देखेंगे। तो स्वागत है आपका आपका अपने चैनल पे जिसका नाम है Kewal Exam! अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। इसी तरह के वीडियो लगातार पाने के लिए हमारे बेल आइकॉन भी ऑन कर लीजिएगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। भारतीय दंड संहिता में उल्लेख है कि राष्ट्रीय झंडे के रंग और उनके मध्य में चक्र के महत्व यथेष्ट वर्णन वर्णन डॉक्टर राधाकृष्णन द्वारा संविधान सभा में किया गया था। पूछा जा सकता है कि जो राष्ट्रीय झंडे के रंग और उसके चक्र के बारे में संविधान सभा में किसने किसने बताया था? वह डॉक्टर राधाकृष्णन जी ने बताया था। डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने स्पष्ट किया कि भगवा या केसरिया रंग त्याग या निस्वार्थ भाव का प्रतीक है। हमारे झंडे में सफेद रंग हमें सच्चाई के पथ पर चलने और अच्छे आचरण की प्रेरणा देते हैं। हरा झंडा, हरा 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 रंग मिट्टी और वनस्पति के साथ हमारे संबंधों को उजागर करता है, जिन पर सभी प्राणियों का जीवन आश्रित है। सफेद रंग के मध्य में अशोक चक्र, अशोक धर्म के राज का प्रतीक है। इसको एक बार देख लेते हैं। भगवा रंग जो है, जो है हमारा ऊपर का भगवा रंग होता है, जो हमारे तिरंगे में आप देखेंगे तीन पट्टियां होती हैं। पहला होता है, एक रफली ऐसे बना लेते हैं, एक भगवा होता है, एक आप देखेंगे, सॉरी, ये भगवा हो गया, फिर सफेद रंग बीच में, और फिर नीचे आता है आप देखेंगे हरा रंग। ये हो गया हरा रंग हमारा हो गया। ड्रॉ कर लेते हैं फिर से, ये हो गया भगवा कलर, फिर बीच में सफेद को हम छोड़ देते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं जब है सफेद कलर तो पेन में, ये सफेद का देखिए शो नहीं कर रहा है। और उसके बाद आता है हरा कलर, और बीच में आता है आपका अशोक चक्र जो आता है, मतलब कि जो गोल आता है वो उसके बारे में, इसमें विभिन्न प्रकार की तीलियां निकली, चौबीस तीलियां निकली रहती है। मैं रफली बना देता हूँ चार, लेकिन चौबीस निकली रहती हैं। अब देखते हैं इसमें जो केसरिया रंग ये वाला है, यह हमारा त्याग एवं निस्वार्थ भावना से का मतलब कि भारत के निवासियों के लिए हम, यानी कि हम से मतलब क्या है, भारत के समस्त लोग अपना त्याग एवं निस्वार्थ भाव से राष्ट्र की सेवा करेंगे, पहला समर्पित होता है। सफेद रंग जो होता है वो सच्चाई के पथ और अच्छे आचरण के साथ साथ सत्यनिष्ठा को भी प्रदर्शित करता है। सफेद रंग हमेशा शांति का प्रतीक होता है और इसके साथ साथ हमारे झंडे में जो ये प्रदर्शित किया गया है, ये सच्चाई के पथ यानी कि सत्य के मार्ग पर चलने के लिए निस्वार्थ भाव से देखेंगे तो आप कहते हैं केसरिया रंग, सच्चाई के पथ पर चलने के लिए आप देखेंगे हमारा सफेद रंग। तो वही हरा रंग आप देखेंगे तो जो हरा रंग है वो हमारा, वो जो हमारा हरा रंग है वो जो है आपको मिट्टी, जो भारत किसानों का देश कहा जाता है, सही बात है, इसमें विभिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं भी है। ये मिट्टी के साथ साथ आप देखेंगे वनस्पति, यानी कि हम जो एक इकोसिस्टम पे, हम पृथ्वी में जो एक इकोसिस्टम है उसके प्रति हमारी क्या जाग क्या जन जागरूकता है या हम उसके प्रति कैसी सेवा भाव करते हैं, वह प्रदर्शित करता है। इन ती, तीनों रंगों के आप जब मतलब समझेंगे तो आपको दिखेगा कि वसुधैव कुटुंबकम का एक वाक्य निकलेगा, जिसमें सभी देश पूरी पृथ्वी पे जो मतलब हर जितने भी पृथ्वी के जो अलग अलग देश हैं या जितने भी हैं, सब में हमारा कैसा भाव है वो जानने को मिलेगा। साथ ही साथ सफेद रंग के मध्य में अशोक चक्र धर्म धर्म के राज्य का प्रतीक है, यानी कि अशोक के धर्म की, की राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, वह सभी धर्मों के प्रति समान दृष्टिकोण रखेगा, यह प्रदर्शित करता है। चक्र प्रगति का प्रतीक है, मतलब कि अशोक चक्र में देखेंगे आप वो गोल घूमता रहता है, तो वो गोल घूमता रहता है मतलब वो चक्कर मार रहा है, चक्कर मतलब वो चल रहा है, चलने से तात्पर्य क्या है, वो गतिमान है, इसीलिए यह चक्र रखा गया है। जड़ता प्राणहीनता का प्रतीक है। चक्र शांतिपूर्ण परिवर्तन की गतिशीलता का प्रतीक है, यानी कि जो हमारा चक्र है वो जो परिवर्तन का भी प्रतीक है, साथ ही साथ वह गतिशीलता का भी प्रतीक है। भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा तीन रंगों की पट्टियों में विभाजित आयताकार है, ये याद रखिएगा। कैसा है हमारा वो आयताकार, हमारा झंडा कैसा है वो आयताकार है। हम्म। ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, यानी लंबाई जो है आप देखेंगे वो तीन है, तो चौड़ाई आप देखेंगे ये वाला पोर्शन देखेंगे तो ये दो है। सबसे ऊपरी पट्टी में गहरे केसरिया रंग, सबसे ऊपरी पट्टी में गहरे केसरिया रंग साहस का प्रदर्शन, बीच में श्वेत शांति और सच्चाई का प्रदर्शन, और नीचे हरी पट्टी उर्वरकता तथा समृद्धि का प्रदर्शन है। ध्वज के बीच की पट्टी में एक नीला चक्र है, कैसा चक्र है, नीला चक्र है, जिसमें चौबीस तीलियां हैं।
जिसका प्रारूप सारनाथ के अशोक के सिंह स्तंभ से बने चक्र से लिया गया है। यह न्याय का प्रतीक है। पिंगली वेंकैया द्वारा भारतीय राष्ट्रध्वज को तैयार किया गया था। पूछा जा सकता है कि किसने भारतीय राजध्वज को तैयार किया था, उनका नाम था पिंगली वेंकैया नाम था, ये याद रखिएगा। संविधान सभा द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज का वर्तमान स्वरूप स्वीकृत किया गया था। याद रखिएगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, आज़ादी से पहले जुलाई अगस्त 15 अगस्त को हम लोग को झंडा फहराना था और 22 जुलाई को हमने झंडे का वर्तमान स्वरूप जो है उसको स्वीकार किया था। ये भी याद रखिएगा, जब तक हमारे पास झंडा नहीं रहेगा, झंडे का एक स्वरूप नहीं होगा, तो हम आज़ादी के समय किसका झंडा लहराएंगे। इसीलिए झंडा को पहले ही संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह सारनाथ स्थित अशोक के अशोक के सिंह स्तंभ की अनुकृति है। भारत सरकार द्वारा इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। इस 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। मतलब कि भारत का राजकीय चिन्ह जो है सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ की अनुकृति है, मतलब कि वहां से लिया गया है अशोक स्तंभ से, जिसमें चारों तरफ शेर के जो जो मुख है वो दिखाया गया है। साथ ही भारत सरकार द्वारा इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। यानी जो अशोक सार अशोक चिन्ह था सारनाथ का, उसे कब अपनाया गया था? उसे अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को, लेकिन झंडे को हम 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाए थे। इन पर नीचे दिए देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते लिखा है, जो मांडुको उपनिषद उपनिषद से लिया गया है। ये देखना है जो अशोक चक्र जो लिया गया है उसके नीचे क्या लिखा है, उसमें देवनागरिक लिपि में याद रखिएगा जिसमें हिंदी लिखी जाती है, जो ये आपका लिखा हुआ है, जो दिख रहे हैं पूरा स्वरूप, वो देवनागरिक का है। इसमें सत्यमेव जयते लिखा हुआ है, जो कि कहाँ से लिया लिया गया, मुंडकोपनिषद से लिया गया है। भारत का राष्ट्रगान जन गण मन 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा आधिकारिक रूप से अंगीकृत किया गया। यानी कि जब हम अपना पहला गणतंत्र दिवस मना रहे थे, जो 1950, जो 26 जनवरी 1950 को मनाना था, उसमें हम जो अपना राष्ट्रगान गाना था उसको उस दिन से ठीक दो दिन पहले यानी कि 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत यानी कि अपनाया गया था। इसमें गा गायन की अवधि बावन सेकंड यानी कि जन गण मन जो हम गाते हैं उसको गाने की अवधि बताई गई वह कितनी है, बावन सेकंड की है।
27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में इसे पहली बार गाया गया था। यानी जन गण मन जो हमने गाया था वह सर्वप्रथम हमने कब गाया था? वह ब्रिटिश राज के काल में गाया था। कब था वो दिन? वो था 27 दिसंबर 1911 का दिन था। यह रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गीतांजलि से लिया गया है। जन गण मन जो हमारा राष्ट्रगान है उसके रचयिता कौन है? उसके रचयिता है रविंद्रनाथ टैगोर। और उनकी किस किस लेख से लिया गया है? उस लेख का नाम है गीतांजलि से लिया गया है। वंदे मातरम वर्ष 1950 में भारत के राष्ट्रीय गीत के रूप में अंगीकृत किया गया। मतलब कि वंदे मातरम जो हम गाते हैं वो वर्ष 1950 में राष्ट्रीय गीत, मतलब एक राष्ट्र राष्ट्र का प्रतीक होता है, उसे राष्ट्रीय गीत होता है। राष्ट्र का गीत क्या होगा ये उसके बारे में है। तो राष्ट्रगीत को कब अपनाया गया? 1950 में अपनाया गया, जो वंदे मातरम है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है। वंदे मातरम जो हमारा गीत है जिसको 1950 में अपनाया गया था, जो हमारा राष्ट्रीय गीत है उसको किसने लिखा था? उसको बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। और वह उनके किस उपन्यास से प्रेरित है? वह है आनंद मठ से है। वर्ष अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में पहली बार गाया गया था। राष्ट्रीय गीत हमारा जो बंकिम चंद्र चटर्जी का वंदे मातरम है वह अठारह सौ छियानवे में राष्ट्रगीत गाया गया था, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था। वहीं आप 27 दिसंबर 1911 को देखेंगे, जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ गया था वह जनगण मन गाया गया था। भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर शक संवत पर आधारित है। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। यानी कि आप देखेंगे जो शक संवत का राष्ट्रीय कैलेंडर, यानी कि भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है उसको आज़ादी से 10 वर्ष बाद यानी कि 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। चैत्र माह से इसकी शुरुआत होती है। किस माह से होती है? चैत्र माह से इसकी शुरुआत होती है और अंतिम माह जो है फागुन का होता है। ये वही माह होता है फागुन के महीने में जब होली खेली जाती है, वो फागुन का माह था और ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ अपनाया गया था। सामान्यतः चैत्र माह की शुरुआत 22 मार्च को, जबकि लीप वर्ष में 21 मार्च को होती है। गंगा की डॉल्फिन वैज्ञानिक नाम प्लेंटा प्लेंटानिस्टा गैंगोटिका को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में स्वीकारा गया है। तो राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है भारत का? वह है डॉल्फिन। वो कहाँ पाई जाती है? गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन। इस और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? प्लांट प्लांट निष्ठा प्लानिस्टा गैंगेटिका। गैंगेटिका याद रखिए, गैंगिटा गंगा से प्रेरित है, गैंगिटा याद रखिएगा, प्लान प्लांटा निस्टिका गैंगिटा। भारतीय मोर का वैज्ञानिक नाम है पाओ क्रिस्टेशस। को भारत का राष्ट्रीय पक्षी तथा बाघ वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस को भारत का राष्ट्रीय पशु के रूप में स्वीकार किया गया है। यह बाघ का चेहरा आप जो अशोक स्तंभ है उसमें भी देख सकते हैं। वर्ष 2008 में भारत द्वारा गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है। यानी कि राष्ट्रीय नदी कौन सी है हमारी? वह है गंगा नदी। गंगा नदी कितने राज्यों से होकर बहती है? गंगा नदी पाँच राज्यों से होकर बहती है। भारत सरकार द्वारा स्वाधीनता स्वाधीनता दिवस यानी 15 अगस्त, गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी और गांधी जयंती 2 अक्टूबर को राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित किया गया है। तो कितने दिन को हमारे राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित किया गया है? तीन दिन को। पहला 15 अगस्त जो कि स्वाधीनता दिवस, गणतंत्र दिवस 26 जनवरी और 2 अक्टूबर जिस दिन हमारे देश के राष्ट्रपिता मोहन चंद करम करमचंद गांधी जी का जो जन्म दिवस मनाया जाता है 2 अक्टूबर। ध्यातव्य है कि कमल को राष्ट्रीय पुष्प, आम को राष्ट्रीय फल, बरगद को राष्ट्रीय वृक्ष के रूप में मान्यता प्राप्त है। केंद्र सरकार द्वारा राज्यसभा में दिए गए उत्तर के अनुसार इस संदर्भ में हालिया कोई अधिसूचना जारी नहीं की गई है। पहला प्रश्न देख लेते हैं, किस वर्ष में जन गण मन को भारत का राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया? वह अपनाया गया था 1950 को, जो कि 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था और इसके गाने की अवधि जो है वो बावन सेकंड रखी गई थी। संपूर्ण राष्ट्रगान का वादन कितने काल तक कितने सेकंड में गाया जाना था? वो था बावन सेकंड में गाना था। भारत सरकार द्वारा राजकीय चिन्ह यानी कि स्टेट सिंबल्स कब से अंगीकृत यानी अडॉप्ट किया गया था? वह किया गया था 26 जनवरी 1950 को। राजकीय चिन्ह जो था हमारा, राजकीय चिन्ह को 26 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया गया था। यह सारनाथ यानी कि वाराणसी में स्थित अशोक स्तंभ के शीर्ष से प्रेरित है, जिसमें कि आप देखेंगे चारों ओर शे, शेर के और नीचे जो है जानवरों के, अन्य जानवरों के भी प्रतीक है। साथ में यह जो चक्र है वह गतिशील है। गतिशील जो हमारे नए नए मतलब हम परिवर्तन को कैसे अपनाते हैं उसका प्रतीक है।
चौथा प्रश्न है, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया था? तो राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम स्वीकार किया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। उन बाईस आज़ादी से पहले क्यों? क्योंकि आज़ादी के समय हमें तिरंगा फहराना था, इसीलिए उसको पहले ही संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का स्वरूप 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। राष्ट्रीय ध्वज के बीच में जो चक्र की तीलियाँ हैं वो 21 हैं, जो कि गलत है, इक्कीस नहीं 24 हैं, ये याद रखिएगा। 24 घंटे के प्रतीक के हिसाब से ऐसे कुछ याद रख लीजिएगा। राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात तीन अनुपात से चार है, जो कि गलत है। लंबाई का अनुपात जो आयताकार हमारा झंडा है, इसमें लंबाई आप देखेंगे, लंबाई आप देखेंगे जो है वह तीन है, चौड़ाई जो ये वाला पोर्शन है आप देखेंगे ये दो है। तो इसमें चौड़ाई लंबाई आगे पीछे कर दिया कंफ्यूज करने के लिए, और ये अभी ऑप्शन गलत है, तो ये भी जो है गलत होगा, क्योंकि जो हमारे राष्ट्रीय ध्वज की जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, ये याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही हो जाएगा। भारत की संविधान सभा ने निम्नलिखित में से किस तिथि को राष्ट्रीय ध्वज यानी राष्ट्रीय झंडा को अपनाया था? वह दिन था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था, क्योंकि आज़ादी से पहले से आज़ादी के समय हम लोग को जो झंडा फहराना था उसके लिए तो हमको पहले से ही रूपरेखा या किसी प्रतीक की जरूरत थी, इसलिए हमने राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस यानी आज़ादी से पहले अपनाया था। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को किस दिन स्वीकार किया गया था? वह दिन था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ, इसे पैंथेरा टाइग्रिसा कहते हैं, इसका वैज्ञानिक नाम है। देश देश में बाघों की घटती संख्या को दिखाते हुए 1973 में बाघ परियोजना शुरू की गई थी। बाघ परियोजना जो 1973 में शुरू की गई थी, उसके बाद आप उन्नीस सौ तिरानवे में जहाँ तक मुझे ध्यान है एलिफेंट योजना भी ऐसे शुरू की गई थी। बाघ परियोजना को देखा जाए तो सबसे ज़्यादा बाघ हमारे एमपी में पाए जाते हैं। जो लेटेस्ट डेटा है वो एमपी में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं। लगभग तीन हज़ार से कुछ ज़्यादा बाघ जो है एमपी में पाए जाते हैं। साथ ही जो बाघ परियोजना का जो सर्वे आता है प्रत्येक दो वर्ष के बाद आता है, ये ध्यान रखना है कि प्रत्येक दो वर्ष के बाद हमारा सर्वे जो है वो आता है।
ऐसे ही एलिफेंट के बारे में भी है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है, याद रखिएगा। ऐसे भी याद रख सकते हैं कि मतलब मैं किसी पार्टी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक बताना चाहता हूँ कि एक याद करने का तरीका है कि जैसे हमारी बीजेपी पार्टी जो है, जो वर्तमान में हमारे देश के केंद्रीय पार्टी है, संविधान संसद की, हाँ, वो उसका राष्ट्रीय प्रतीक जो है कमल है, तो वैसे भी याद रख सकते हैं। लेकिन मैं किसी पार्टी को यहाँ पहले बता दे रहा हूँ, किसी पार्टी को मैं यहाँ प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। दसवां प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? भारत का राष्ट्रीय पक्षी आप देखेंगे मोर है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर, वैज्ञानिक नाम पाओ क्रिस्टेसस है। ध्यातव्य है कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद, राष्ट्रीय पुष्प कमल, राष्ट्रीय फल आम तथा राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते, जो सारनाथ वाराणसी में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। और ये सत्यमेव जयते की लिपि क्या है? ये देवनागरी लिपि में लिया गया है। भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में चक्र किसका प्रतीक है? चक्र जो है वो आपका न्याय का प्रतीक है, याद रखिएगा। जो चक्र है हमारा वो न्याय का प्रतीक है। चक्र हमारा न्याय यानी कि प्रगतिशीलता के साथ साथ न्याय का भी प्रतीक है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में सफेद पट्टी के बीच में नीले रंग का चक्र है, जिसका स्वरूप सारनाथ के अशोक स्तंभ से बने चक्र से लिया गया है। इसमें 24 तीलियां हैं और यह न्याय का प्रतीक है। 24 तीलियों के बारे में एक ऐसे कॉन्सेप्ट मतलब एक ऐसे अवधारणा से याद रखिएगा, 24 तीली कैसे, दिन के 24 घंटे होते हैं, इसीलिए 24 तीलियां हैं, ऐसे याद रख लीजिएगा। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में राष्ट्रीय ध्वज में आरो की कुल की संख्या है वो है 24। आरो मतलब तीलियां, एरो होता है ना, एरो, एरो की कितनी थी है वो है 24। राष्ट्रीय राष्ट्रीय पंचांग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारतीय राष्ट्रीय पंचांग विक्रम संवत पर आधारित है, गलत है, मैंने बताया था शक संवत में आधारित है, जो फागुन के महीने में खत्म होता है। राष्ट्रीय पंचांग को 26 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे पचास को अपनाया गया था, जो कि गलत है, ये 50 नहीं है, ये उन्नीस सौ सत्तावन है, याद रखिएगा। क्या है ये? उन्नीस सौ सत्तावन है, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन है, जो चैत्र के पहले दिन में यानी 22 मार्च को वो होती है। वहीं अगर ये लीप वर्ष हो जाता है तो 21 मार्च मान ली जाती है।
तो इस हिसाब से जो हमारा सातवां वीडियो में पहला लेक्चर था प्रतीक, उसको खत्म कर चुके हैं। हम दूसरा स्टार्ट करने जा रहे हैं, इसका नाम है, आप देखेंगे राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र है, राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, सॉरी, भारतीय राष्ट्रीय भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा दो स्वतंत्र एवं पृथक प्रभुत्व वाले देश भारत और पाकिस्तान का निर्माण किया गया। देसी रिया, देसी रियासतों के समक्ष तीन विकल्प प्रस्तुत किए गए, भारत में शामिल हो, पाकिस्तान में शामिल हो या स्वतंत्र हो। यानी तीन विकल्प उनको देसी रियासतों को दिए गए थे, या तो भारत में शामिल हो जाए या पाकिस्तान में, या अपना स्वतंत्र देश या अपना स्वतंत्र रह सकते हैं। भारतीय सीमा के अंतर्गत पाँच सौ बावन देसी रियासत थी, याद रखना ये संख्या पाँच सौ बावन, जिसमें से पाँच सौ उनसठ, सॉरी, पाँच सौ उनचास में भारत में शामिल की गई थी, जबकि शेष तीन हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर। एक मैप ड्रॉ करते हैं तो याद रहेगा, रफली मैप हटा दूंगा अभी, मान लेते हैं ये हैदराबाद, ये जूनागढ़ जो गुजरात का था, और ये कश्मीर। ये ऐसे ट्रायंगल आप एक ऐसे याद रखिएगा, ये तीन ऐसे रफली याद रखिएगा, याद करने के लिए बनाया था। ये तीन को, हम्म, तीन को भारत में शामिल होने से मना कर दिया था, मतलब इन तीनों रियासतों ने भारत में शामिल होने से मना कर दिया था। कालांतर में हैदराबाद को पुलिस कार्रवाई द्वारा तथा जूनागढ़ को जनमत संग्रह के द्वारा तथा कश्मीर को विलय पत्र, याद रखिएगा तीनों के लिए अलग-अलग कार्रवाई हुई थी। हैदराबाद में पुलिस कार्रवाई, पुलिस कार्रवाई ऐसे याद रखिएगा, जो आईपीएस का ट्रेनिंग सेंटर है वो हैदराबाद में है, पुलिस का जो मतलब पुलिस का जो ट्रेनिंग सेंटर है वो इस तरह से याद रखिएगा कि हैदराबाद पुलिस में कार्रवाई, जूनागढ़ को जनमत संग्रह, जा से जूनागढ़, जा से जनमत संग्रह, तो कश्मीर को याद रखिएगा सिर्फ विलय पत्र, यानी कि मिला लिया गया था, विलय पत्र के द्वारा भारतीय संघ में शामिल किया गया था। संविधान के तहत भारतीय संघ के राज्य क्षेत्र या राज्यों के चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। भाग का मतलब कि भारत में जितने, भारतीय संघ में जितने राज्य या क्षेत्र उनको चार वर्ग में बांटा गया है। तो पहला वर्ग का में देखेंगे वे राज्य हैं जहां ब्रिटिश गव-, ब्रिटिश भारत में गवर्नर का शासन था। जहां जहां गवर्नर का शासन था वो भाग एक में आएंगे। फिर भाग खा में, माफ करिएगा, भाग खा में राज्य विधानमंडल के साथ शाही शासन था, मतलब जहां जहां राज्य विधानमंडल था और शाही शासन मतलब कि वहां का राजा का भी शासन था, वो भाग खा में आएंगे। भाग गा में आएंगे ब्रिटिश भारत के मुख्य आयुक्त का शासन, जहाँ ब्रिटिश सरकार द्वारा आयुक्त नियुक्त किए गए थे जिन जिन क्षेत्रों पर वो आएँगे। उसके बाद घा में अकेले अंडमान निकोबार द्वीप को रखा गया था। केवल घा सेक्शन किसके लिए बनाया गया था? अंडमान निकोबार के लिए बनाया गया था, क्योंकि वो भारत की मेन भूमि से आप देखेंगे अलग है, जो द्वीप के रूप में है वो था। पहले में क्या था? पहले भाग में का भाग में वो थे जो ब्रिटिश गवर्नर के अंतर्गत थे। खा में आप देखेंगे राज विधानमंडल तथा शाही शासन था। गा में जहाँ मुख्य आयुक्त नियुक्त किए गए थे ब्रिटिश शासन द्वारा, और खा में आप देखेंगे अंडमान और अंडमान और निकोबार को रखा गया था। संविधान के अनुच्छेद एक ए के अनुसार भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ है। दूसरा है भारतीय संघ में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना की संसद की शक्ति है। नए राज्य के प्रवेश मतलब कि कहीं हमने जीता, हाँ, कोई नया राज्य बनाया हमने, वो उसका प्रवेश, या कोई राज्य में से राज्य का टूट के अलग हो गया और नया राज्य तेलंगाना बना अभी, वैसे ही अनुच्छेद दो के तहत शामिल किया गया। अनुच्छेद तीन में बताया गया है नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्य के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन करने का संसद की शक्ति। हाँ, जैसे कि अभी हम मान लीजिए अनुच्छेद तीन के नए राज्यों का निर्माण हुआ, हाँ, तेलंगाना का नाम हुआ, उसकी राज्य सीमा क्या होगी, साथ ही साथ उसका नाम या उसके नाम में परिवर्तन। अभी मान लीजिए उत्तर प्रदेश का नाम पर परिवर्तित करके उत्तम प्रदेश कर दिया जाए तो वह कौन करेगा? वह करेगा आपका भारतीय संसद को शक्ति प्राप्त किसके अनुच्छेद तीन के तहत। संसद साधारण बहुमत से नए राज्यों का निर्माण कर सकती है। याद रखिएगा इसमें किसी प्रकार के विशेष बहुमत की नहीं, साधारण बहुमत से जो है किसी नए राज्य का निर्माण कर सकती है। भारतीय संविधान संसद को यह अधिकार देता है कि वह नए राज्य बनाए, उसमें परिवर्तन करने, नाम बदलने या सीमा में परिवर्तन के संबंध में बिना राज्य की अनुमति के कदम उठा सकती है। यानी कि संसद को अगर किसी भी किसी भी किसी किसी भी राज्य का नाम नाम परिवर्तित करना है या उनका उनका क्षेत्र अधिकार बढ़ाना या घटाना है राज्य सीमा को, वह बिना राज्य की अनुमति से कर सकता है। इस हेतु संविधान संशोधन संशोधन को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन नहीं, नहीं माना जाएगा। यानी कि इसमें साधारण बहुमत से होगा, तीन सौ अड़सठ के थ्रू नहीं माना जाएगा, ये साधारण बहुमत से होगा। वर्तमान में भारतीय संघ में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। संसद संविधान में संशोधन करके किसी भारतीय भूभाग को किसी अन्य देश को सौंप सकती है। यानी अगर चाहे कि संसद साधारण बहुमत से संविधान में संशोधन करके किसी भूभाग को अन्य देश को सौंप सकती है। जैसे अभी हम लोगों ने पाकिस्तान सॉरी बांग्लादेश से अपनी सीमा का जो क्षेत्र का जो अच्छे से बंटवारा करने के लिए इधर के कुछ भू क्षेत्र को उधर किया, मतलब बांग्लादेश को दिया और वहाँ कुछ भू क्षेत्र को अपने में लिया था। यह साधारण बहुमत से हो सकता है। जून 1948 को भारत सरकार ने एस के धर की अध्यक्षता में भाषाई प्रांतीय आयोग का गठन नियुक्त किया था। मतलब कि जून 1948 में भारत सरकार ने राज्यों की एस के धर की अध्यक्षता में भाषाई प्रांत आयोग के गठन की नियुक्ति की थी। इस इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट दिसंबर 1948 जून में गठित किया गया था और दिसंबर 1948 को ही पेश की। आयोग ने राज्यों का पुनर्गठन भाषाई आधार के बजाय प्रशासनिक सुविधा के अनुसार किए जाने की सिफारिश की थी। यानी एस के धर आयोग जो न्याय जो न्यायाधीश जो मतलब कि सर्वोच्च न्यायालय ने गठित किया था, उसने भाषाई आधार पर राज्यों के गठन करने से मनाही कर दी गई थी, बल्कि उसने सिफारिश की थी कि प्रशासनिक आधार सुधार प्रशासनिक सुविधा के अनुसार कहते हैं इन राज्यों का गठन किया जाना चाहिए। दिसंबर 1948 में कांग्रेस द्वारा एस के धर कमीशन की अनुशंसा का अध्ययन करने हेतु जेवीपी समिति, यानी कि जो एस के धर आयोग ने जो अनुशंसाएँ दी थी उनका भी तो पूर्वावलोकन करना था, उनको भी देखना था क्या वो सही है कि नहीं है, हाँ उसके बारे में अध्ययन करना था। जेवीपी समिति का गठन किया था। इस जेवीपी समिति में तीन लोग थे। पहले थे जे से जवाहरलाल नेहरू, वी से वल्लभ भाई पटेल और पी से पट्टाभी सीतारमैया थे। अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में प्रस्तुत अपनी रिपोर्ट में इस समिति ने औपचारिक रूप से अस्वीकार किया था कि राज्यों के पुनर्गठन का आधार भाषा होनी चाहिए। मतलब कि ये अस्वीकार कर दिया था क्योंकि जो इनकी जो मतलब कि पहले एस के धर आयोग था उसी की सिफारिशें मान ली गई थी। हालाँकि पिट्टू श्री राम लल्लू श्री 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 राम मिल्लू ने 26 दिनों, मतलब इन्होंने जो ये थे 26 दिनों का भूख हड़ताल के बाद मृत्यु मृत्यु के कारण अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को भारत सरकार ने भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया। सर्वप्रथम इस भाषाई आधार पर कौन से राज्य का गठन हुआ? वो था आंध्र प्रदेश का गठन हुआ। आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य, ये याद रखना है। इस वर्ष अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में स्वतंत्रता के पश्चात फजल अली की अध्यक्षता में एक राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। इस आयोग के दो अन्य सदस्य थे के एस पणिकर एवं एच एन कुंजरू। इस आयोग की कुछ अनुशंसाओं को राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 में लागू किया गया।
तो नए राज्यों का गठन, और सबसे पहले देख लेते हैं राज्य उनके वर्ष। पहला है आंध्र प्रदेश 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को सबसे पहले, फिर गुजरात 1960 को, फिर नागालैंड उन्नीस को, हरियाणा उन्नीस को, हिमाचल 1971 को, मेघालय 1972 को, मणिपुर 1972 को। मणिपुर और मेघालय दोनों एक ही समय है, 21 जनवरी याद रखिएगा 1972 मणिपुर और मेघालय। त्रिपुरा 21 जनवरी 1972 को, त्रिपुरा भी उसी के साथ आप देखेंगे। तीन राज्य जो आप देखेंगे जो 1972 में 21 जनवरी को बने, मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा, आप ये देखेंगे जो कि एक 1972 में गठित किए गए 21 जनवरी को। सिक्किम 1975 को, मिजोरम 1987 में, अरुणाचल प्रदेश भी 1987 में सेम डेट पे 20 फरवरी 1987 को अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम का गठन हुआ। गोवा 1987 में हुआ। छत्तीसगढ़ आपका 2001 नवंबर 2000 को हुआ। उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को हुआ। झारखंड आपका 15 नवंबर 2000 को हुआ। तेलंगाना 2 जून 2014 को हुआ। सबसे नया राज्य कौन सा है? तेलंगाना है। संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस या किन नामों से किया गया है? मतलब पहला आर्टिकल जब आप देखेंगे, आर्टिकल वन ए देखेंगे, उसमें है हम लिखा क्या है, भारत दैट इज़ इंडिया लिखा हुआ है, है। India that is Bharat shall be a union of state. याद रखिएगा ये यूनियन शब्द लिखा हुआ है यहाँ पास और कुछ नहीं लिखा हुआ, यूनियन जो अनुच्छेद एक एक में लिखा हुआ है। दूसरा प्रश्न देखेंगे, संविधान में प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत जो है वो क्या है, राज्यों का यूनियन है, ये याद रखना है। निम्नलिखित संविधान में निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नए राज्य बनाने का अधिकार है और नए राज्य कहाँ से बनाएगी? वह आर्टिकल तीन के थ्रू नए राज्य का बनाएगी। नए राज्यों के गठन की शक्ति निहित है, वह निहित है संसद में ही बताया था। भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से इसको राज्यों की सीमा को परिवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है, वो संसद को प्राप्त है। एक राज्य को संघ में सम्मिलित करके तथा अथवा नए राज्यों की स्थापना करने की कार्यपालिकी शक्ति निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? वो संसद को प्राप्त है। भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिल, किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे है? वह संसद को है।
मतलब राज्यों का कुछ भी होगा, घटेगा बढ़ेगा, सीमा नाम परिवर्तन कौन करेगा? साधारण बहुमत से होगा, वो भी आपका कहते हैं संसद द्वारा साधारण बहुमत से होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन नए राज्यों के निर्माण के बारे में सही नहीं है? वह सही नहीं है कि इस प्रकार की विधि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रायोजन पर संविधान संशोधन समझा जाएगा, ये गलत है, वह साधारण बहुमत से होगा। आर्टिकल एक से लेकर चार वर्ग में कुछ भी होगा वह साधारण बहुमत से संसद द्वारा किया जाएगा। हाँ, नए राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत की आवश्यकता है? वह बहुमत है साधारण बहुमत की आवश्यकता है। भारत में नए राज्य सृजित करने वाले विधेयक को पारित होना अनिवार्य है। संसद में साधारण बहुमत से और यानी संसद से, ये बी वाला ऑप्शन देखेंगे, संसद से साधारण बहुमत से पास होगा, दो तिहाई कहीं भी कॉन्सेप्ट नहीं है और ना ही तीन सौ अड़सठ के तहत माना जाएगा, क्योंकि एक से चार में कुछ भी होगा वह केवल केवल होगा आपका जो साधारण बहुमत से होगा। कथन है भारत संघ नहीं है, यह गलत है। जब पहले ही ऑप्शन गलत तो ऑप्शन देखिए ए गलत है और आर सही है, ये ऐसे सीधा टिक मार दिया जाता, दूसरे पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि इसमें ऐसा कहीं ऑप्शन इस तरह में बनता नहीं कथन कारण में कि ए भी गलत है बी भी गलत है, ए गलत बनता ही नहीं है। संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार राज्यों की सीमाओं को बदलने के लिए इसके राज्य के मुख्यमंत्री राज्य की सहमति की आवश्यकता नहीं, ये होता कि राज्यों की सहमति की आवश्यकता नहीं है, यहाँ होना चाहिए कि सहमति की आवश्यकता नहीं है, ये संसद अपने मन से करेगी। निम्नलिखित में से कौन एक नए राज्यों के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? वह नहीं है कि एक राज्य संघ शासित क्षेत्र को शामिल करना करेगा। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद के एक नए कानून द्वारा नए कानून द्वारा संभव नहीं है? वह नए राज्यों का प्रवेश नहीं है, क्योंकि ये नए राज्यों का प्रवेश आप आर्टिकल दो के तहत देखेंगे, अनुच्छेद दो के तहत विधि द्वारा नए राज्यों के प्रवेश, अब किसी नए राज्य को बुलाना है तो उसके लिए दो का उपयोग किया जाएगा, तीन का नहीं। निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए और दिए गए कूटों की की सहायता से बताइए कि इसमें से कौन सा सही है। सही है याद रखना है। हम्म, तो इसमें पहला लिखा हुआ है संविधान में यूनियन ऑफ स्टेट शब्द का प्रयोग किया गया है। अनुच्छेद एक ए में देखेंगे साफ है, क्योंकि भारतीय राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है, ये सही है। एस के धर आयोग ने राज्यों के पुनर्गठन हेतु भाषा के आधार की अपेक्षा प्रशासनिक सुविधा के आधार पर वरीयता दी थी, ये भी सही है। इन्हीं को इन्हीं के जो सिफारिशों को, को एक बार फिर से पूर्वालोकित करने के लिए जेवीपी समिति का गठन किया गया था, इसके अंतर्गत तीन लोग थे, जवाहरलाल नेहरू और वल्लभ भाई पटेल और जेवीपी और कहते हैं अरे का नाम मैं भूल गया, इनका नाम देख लेते हैं, हाँ, पट्टाभि सीतारमैया थे।
हाँ, ये देखिए नीचे मैंने पढ़ा ही नहीं, नीचे दिया हुआ है इन कमेटी की सिफारिश पुनर्गठन भाषण की अपेक्षा की गई थी, ये सही है, डी वाला ऑप्शन इसमें सही है। नीचे ऑप्शन दिया था मैंने पढ़ा ही नहीं। भारतीय संघात्मक व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मतलब कौन सा कथन इसमें से सही है? वह सही है, भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है, ये सही है। आर्टिकल ए ए में देखेंगे आप, अलग होने की मात्र वकालत करने पर अभियुक्त की स्वतंत्रता की सुरक्षा मिलेगी, मतलब कि अलग होने की मात्र वकालत करने पर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सुरक्षा मिलेगा। तो किसी को अलग होने के लिए कुछ बोलना है उसको उसको बिल्कुल भी भारत की अखंडता से कोई भी समझौता नहीं किया जाएगा। राज्य पुनर्गठन आयोग एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने नए राज्यों और संघ शासित बने थे? तो उस वक्त बने थे आपका चौदह राज्य और छह संघ शासित प्रदेश थे जिस वक्त राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया गया था। उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा कितने राज्यों और संघ शासित प्रदेश थे? तो चौदह राज्य और छह संघ शासित प्रदेश उस वक्त थे। भारत में कितने राज्य एवं संघ शासित प्रदेश हैं? वर्तमान में आप देखेंगे तो अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। यहाँ आठ होना चाहिए था, लेकिन इसमें से ऐसा है नहीं, तो डी वाला ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। तेलंगाना राज्य बन जाने के बाद भारत में राज्यों की संख्या कितनी हो गई थी? उस वक्त आप इस वक्त वर्तमान देखा जाए अट्ठाईस ही हो गई, लेकिन उस समय उनतीस हो गई थी। आप देखेंगे तो ये देखिए उस वक्त उनतीस हो गई थी, लेकिन जब जम्मू कश्मीर और कहते हैं फिर से पुनर्गठन किया गया तो वो अट्ठाईस राज्य हो गए। भारत में कितने संघ शासित प्रदेश हैं? इस समय आठ हैं। निम्नलिखित में से कौन संघ राज्य क्षेत्र नहीं है? तो जो आपका संघ शासित क्षेत्र नहीं है, गोवा नहीं है, क्योंकि ये एक राज्य है ना कि संघ शासित प्रदेश है। किसी राज्य की राजधानी का नाम स्व-, नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी अभी तक नहीं बदला गया है। ये देखिए विवादित प्रश्न प्रश्न है, तो इसको आप इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिएगा। दिल्ली है एक, दिल्ली एक जो है केंद्र शासित प्रदेश है। हाँ, इसी संविधान, किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया? वह दिया गया था 69, याद रखिएगा 69 के द्वारा दिया गया था, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे का था। भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ चार, अ, दो सौ चालीस के अंतर्गत कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनिमय, अ, वि-, विनय बनाने की राष्ट्रपति की शक्ति के संदर्भ में निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? वह नहीं है, ये एक सौ चालीस वन घा का पौंडीचेरी सुमेलित नहीं है।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? हाँ, इसमें देखेंगे आप दादर नागर हवेली उन्नीस सौ चौरानवे चौवन में फ्रांसीसी उपनिवेशिक शासन के अंतर्गत था। यह जो है गलत है, क्योंकि दादर नागर हवेली पुर्तगालियों के शासन के अधीन था, ना कि फ्रांसीसियों के अधीन था। सिक्किम भारत का नया राज्य कब राज्य बनाया गया था? वह बनाया गया था पैंतीसवां संविधान संशोधन करके, जो कि 1974 में के द्वारा हुआ था। इस अपना फिर वही छत्तीसवां जो संविधान संशोधन करके आपको उन्नीस सौ पूर्ण रूप से बाईसवां राज्य का दर्जा दिया गया था। सहायक संयुक्त राज्य के रूप में आपका पैंतीसवां संशोधन किया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। वहीं 1975 में आप देखेंगे छत्तीसवां संशोधन करके इसको राज्य का दर्जा दिया गया था। निम्नलिखित संविधान संशोधन में से इसके द्वारा सिक्किम को विधिवत भारतीय संघ के एक पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, वह हुआ था आपका छत्तीसवें संविधान संशोधन द्वारा, जो ये लिखा हुआ 1975। बिहार को काटकर एक पृथक वांचल राज्य राज्य का बनना संभव है, वह है। इसमें से इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। राज्य के निर्माण का अधिकार अनुच्छेद तीन के अनुसार होगा, संघीय संसद के द्वारा होगा। अतः बिहार को काटकर पृथक वांचल राज्य बनाना संसद के प्रावधानों के द्वारा ही संभव है। अतः विकल्प डी सही है। निम्नलिखित राज्यों के गठन पर विचार कीजिए तथा उन्हें कालानुक्रम से व्यवस्थित कीजिए। गोवा, तेलंगाना, झारखंड, हरियाणा। तेलंगाना सबसे बाद में बना था, तो जो सेकंड वाला जिस ऑप्शन में होगा सबसे बाद में, ये ये दोनों सही है। फिर उसके बाद आएगा आपका गोवा सबसे पहले मेरे ख्याल से आएगा गोवा, तो आप देखेंगे गोवा सबसे पहले है, यानी कि कैसे लगाना है, नीचे दिए गए उत्तर चुनिए। तो गोवा आप देखेंगे 1987, तेलंगाना 2014 में है, हरियाणा सबसे पहले बना है तो एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ से बना है, तो चौथा वाला ऑप्शन सबसे पहला होगा। हम्म, उसके बाद आपका होगा गोवा वाला ऑप्शन होगा पहला वाला, बी वाला ऑप्शन सही होगा। निम्नलिखित राज्यों का उनके के निर्माण के अनुसार काल कालानुक्रम बनाइए तथा अंत में दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, झारखंड और छत्तीसगढ़। हाँ, झारखंड और छत्तीसगढ़ ये तो बाद बने हैं। अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम, सबसे पहले आपका अरुणाचल प्रदेश आएगा इसमें। हाँ, अरुणाचल प्रदेश आएगा तो ऑप्शन नंबर सिक्किम आएगा, उन्नीस सौ बहत्तर वाला सिक्किम। हाँ ठीक, सिक्किम आएगा, फिर आएगा अरुणाचल प्रदेश, फिर आएगा छत्तीसगढ़, फिर आएगा झारखंड।
नीचे दिए गए, नीचे दिए गए राज्यों को भारतीय संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही कालानुक्रम लगाना है। तो सबसे पहले आप आएँगे नागालैंड, फिर हरियाणा, फिर सिक्किम, फिर अरुणाचल प्रदेश देखेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य कब स्वरूप में आया? एक नवंबर 2020 को, 2002, सॉरी, दो, सन 2000 को अपने स्वरूप में आया। उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई सन 2000 में हुई थी, 9 नवंबर को हुई थी। निम्न, निम्न राज्यों का सृजन वर्ष 1960 के बाद हुआ। उन्हें उनके गठन के आरोही कालानुक्रम, काल, कालानुक्रम, कालानुक्रम व्यवस्थित करते हुए अपना उत्तर दिए गए कोड की सहायता से लगाइए। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही होगा। पहले नागालैंड आएगा, फिर हरियाणा आएगा, फिर मेघालय, फिर सिक्किम आएगा। उसके बाद भारत में निम्नलिखित राज्यों के बनने का सही कालानुक्रम नीचे दिया गया है। उसमें सबसे पहला आपका आएगा, आप देखेंगे सबसे पहला आएगा आपका आंध्र प्रदेश, फिर आएगा हरियाणा, फिर आएगा आपका कहते हैं हिमाचल प्रदेश और फिर सिक्किम आएगा। छोटा सा चैप्टर बचा हुआ, इसको थोड़ा तेजी से रीडिंग कर देते हैं। निम्नलिखित राज्यों के निर्माण का सही आरोही क्रम लगाइए। तो है इसमें नागालैंड, मेघालय, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश है। निम्नलिखित राज्यों का सही क्रम लगाइए, वो जो आपको इंडेक्स दिया था वो हमेशा याद होना चाहिए। इसमें हरियाणा, महाराष्ट्र और राजस्थान आएँगे। हाँ, सूची का मैच कराना इसमें मैच नहीं है, इसको आप इसके एक्सप्लेनेशन से देख लीजिएगा क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो हमको थोड़ा शॉर्ट करके बनाना है। निम्नलिखित में से किस राज्य का गठन 1948 में हुआ था, तो ये देख लीजिएगा, जिसमें से ऑप्शन सारे लगभग गलत है, 1948 में नहीं हुआ था। निम्नलिखित में से कौन एक कथन असत्य है, तो है मैसूर राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु रख दिया गया, जो कि गलत है। भाषा के आधार पर राज्यों के गठन हेतु राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब की गई थी, ये गलत है, इसमें की गई थी तिरपन से रिलेटेड है। भाषाई आधार पर राज्य का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था, वो 1956 में किया गया था। हाँ, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का, आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था। निम्नलिखित राज्य कौन सा भाषा भारत में भाषा के आधार पर पहला बना राज्य था, वो था आंध्र प्रदेश था। आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित हुआ था, उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। हाँ, भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की संतुष्टि के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया, वह किया गया उन्नीस सौ छप्पन में आयोग बनाया गया था। निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी दर्जा यानी S C S C S सभी प्रदान नहीं किए गए थे, वह था बिहार को। कौन सा कथन सत्य ये देखना है। कांग्रेस के नागपुर सत्र में 1920 के पश्चात प्रांतीय कांग्रेस समिति का गठन भाषाई आधार पर किया गया था।
ये सही है। 1948 में कांग्रेस ने भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया था, ये भी सही है। इस तरह का हमारा जो सातवां चैप्टर था वो कंप्लीट हुआ। सातवां सॉरी वीडियो जो था हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम अपना नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, आठवें वीडियो से हम अपना जो है वीडियो प्रारंभ करेंगे। सातवां वीडियो सातवां वीडियो हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम देखेंगे आठवां वीडियो जो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में प्रारंभ करेंगे, जिसमें हम देखेंगे आठवें वीडियो में वह रहेगा आपका नागरिकता, यानी कि भाग दो रहेगा, जो कि आठवें वीडियो से हम प्रारंभ करेंगे। अगर आपको हमारा चैनल, हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।